बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो lecture number eight B continue कर रहे हैं हम लोग आज, और आज हम लोगों ने ये देखना है कि जो हमारे जो प्रीवियस दो कमांड रह गई थी, एक थी स्पेसिंग टूल बार और एक हमारे पास थी Sweep कमांड थी। गुड। तो ये क्या होती है, ठीक है। तो स्पेसिंग टूल बार जो है वो बेसिकली आपके अलाइनमेंट का एक एडवांस टेक्निक है, ठीक है, कि आपने जो ऑब्जेक्ट को अलाइन करवाना होता है वो उसकी एक स्पेशली एडवांस टेक्निक आती है उसमें। मिसाल के तौर पर एक मेरे पास ये बॉक्स है, ठीक है, और इस बॉक्स के साथ साथ मेरे पास सिलेंडर या कहीं पे भी मेरे पास एक सफ़ियर पड़ा है, तो मैं ये कहता हूँ कि यार ये जो सफ़ियर है ना इस बॉक्स के साथ ना अलाइन हो जाए। अब इसकी अलाइनमेंट की ना बहुत ज़्यादा वो हो सकती हैं, कंडीशंस हो सकती हैं, ठीक है ना, ये बॉक्स के मुताबिक हो जाए या पिवट के मुताबिक हो जाए, ठीक है। तो आप लोगों को पता है कि पिवट और ऑब्जेक्ट के अंदर बड़ा फ़र्क होता है। तो अगर हम लोग यहाँ पर आएँ, ये मेरे पास है अलाइन, अलाइन पे आने के बाद ये आपको नज़र आ रहा होगा, तो ये इसकी शॉर्टकट की ऑल्ट प्लस ए है। तो आप इसे जब अलाइन कर देंगे तो यहाँ पर आपके पास वही कंडीशंस आ रही हैं, करंट ऑब्जेक्ट अब मैक्सिमम मिनिमम में हो जाए, ठीक है, या सेंटर में आ जाए, या फिर पिवट टू पॉइंट पे आ जाए, या मैक्सिमम में आ जाए। तो लेकिन ये सारी जो चारों कंडीशंस है किसके ऊपर डिपेंड कर रही हैं, पिवट के ऊपर। अगर आप मिनिमम में आ जाते हैं तो आप मिनिमम पे जाएंगे तो अब ये मिनिमम के हिसाब से काम कर रही है। अगर आप सेंटर पे आ जाएंगे तो अब ये जो चीज़ है आपके पास सेंटर के मुताबिक काम कर रही है। लेकिन अगर मैं कहता हूँ इन, इनका पिवट और इनका पिवट आपस में मिल जाए और इसको आप ओके कर देंगे तो ये ऑब्जेक्ट इसके साथ बिल्कुल अलाइन हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। तो ये अलाइन है, ये एक है बेसिक अलाइन। तो जो स्पेसिंग टूल बार है ना, वो स्पेसिंग टूल बार आपका है एडवांस अलाइनमेंट टूल में आ जाता है आपका, यानी कि आप कहते हैं कि कोई कॉम्प्लेक्स जगह जहाँ पर आपने इन चीज़ों को अलाइन करवाना है। मिसाल के तौर पे हम लोगों ने बात की थी कि मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है और इसके ऊपर हम लोग अगर अरे लगाते हैं, टो, टूल्स पे जाके मैंने यहाँ पे अरे लगाया है, तो यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा कि आपकी जो अरे है वो अप्लाई हो जाती है। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि यार ये जो अरे है ये एक स्पेसिफिक पाथ के ऊपर अप्लाई हो तो वो अरे ये काम कर सकती है? नहीं कर सकती है। तो वो जो एडवांस एक हिस्सा आता है, टेक्निक आती है, वो आपका आता है कि यानी कि फ़र्ज़ करें कि मैं अगर टॉप व्यू में हूँ, एक मैंने यहाँ पर ऑब्जेक्ट बनाया, फिर एक मैंने यहाँ पर एक लाइन बना ली, और इसके बाद मैंने क्या किया, यहाँ पर मैं पर्सपेक्टिव व्यू में आया और मैं कहता हूँ कि यार मैंने एक ये फ़र्ज़ करो एक रेलगाड़ी की ये पटरी है, इसको मैंने बना लिया, ठीक है। अब इस पटरी को मैंने बनाने के बाद या जो इसका जो बॉक्स है इसको बनाने के बाद मैं कहता हूँ कि यार ये ऐसे अलाइन हो जहाँ जहाँ ये लाइन जा रही है ना वहाँ वहाँ ये क्या हो, अलाइन होना शुरू हो जाए, तो मेरे लिए काफ़ी आसानी हो जाएगी। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर अब हमारे पास जो थ्री डी मैक्स हमें टूल देता है उसको कहता है स्पेसिंग टूल बार।
ठीक है। अच्छा, अब आपके पास जो स्पेसिंग टूल बार है वही है, टूल्स में जाएंगे, अलाइन में जाएंगे और यहाँ पर आपके पास आ जाएगा स्पेसिंग टूल, या आप शिफ्ट प्लस आई प्रेस कर देंगे तब भी वही डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। ज़रूरी यह है कि या पाथ क्लिक किया हुआ हो या ऑब्जेक्ट क्लिक किया हुआ हो। तो हम लोगों ने क्या करना है, इस वक्त ऑब्जेक्ट को क्लिक किया हुआ है तो अब हम लोगों ने क्या करना है, पिक पाथ कर देंगे तो यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा कि इसने यहाँ पर इसकी कॉपीज़ निकालनी है। अच्छा जी, इसकी हम लोग फ़िलहाल कॉपीज़ बढ़ा देते हैं। तो अब आपको एक चीज़ नज़र आ रही होगी कि यार ठीक है निकाल तो रहा है ये कॉपी, लेकिन आपको ये नज़र आ रहा होगा कि ये इस ट्रैक को फॉलो नहीं कर रहा। इसने क्या किया, इसकी पैरेलल्स कॉपीज़ को पकड़ के डिस्ट्रीब्यूट कर दिया कि ये मेरे पास पाथ है, मैंने यहाँ पे कॉपी निकालनी थी। तो अगर आप क्या करेंगे, यहाँ पर आप आके ये कहते हैं कि यार आप ना इसको कर दो फॉलो, तो जैसे ही आप फॉलो करोगे तो क्या होगा, ये इस लाइन को फॉलो अप करना शुरू कर देगा। ठीक है, अब आप इसकी जितनी मर्जी आप कॉपीज़ निकाल लें। तो इसके अलावा जो इसके अंदर है नंबर ऑफ़ काउंट है, तो जो इसके अंदर एक नंबर ऑफ़ काउंट है वो क्या है आपके पास, यहाँ पर आपके पास आ रहा होगा।
सेवन।
इधर थोड़ा सा पीछे हो जाओ, तुम इधर आ जाओ। अली क्या है?
अली को तो घर छोड़ने गया था, उसके चक्कर आ रहे थे, फिर वापस इसलिए।
अभी उसको मैं कॉल कर रहा था,
हाँ, जब भी नहीं उठा रहा वो।
क्या हुआ, ऐसे चक्कर कैसे आ रहे हैं?
पता नहीं, आज फैक्ट्री से आया जब से आया।
तबीयत ठीक है?
नहीं।
नहीं। <clears throat> अच्छा, तो इसके बाद यहाँ पर क्या सिलसिला है, इसके बाद इसके अंदर जो सेकंड ऑप्शन आती है वो आती है स्पेसिंग की। जब आप स्पेसिंग करते हैं तो अब आपको नज़र आ रहा होगा कि अब इसने पाथ छोड़ दिया, लेकिन यहाँ पर सिर्फ हमारे पास स्पेसिंग आ गई है। लेकिन क्या होता है, स्पेसिंग के अंदर आपका बिल्कुल ये अरे वाला काम करता है और ये आपके पाथ को फॉलो नहीं करता और इस वक्त इसके बाद ये उसको छोड़ देता है। अच्छा, स्टार्ट ऑफसेट के अंदर ये होता है कि आप कहते हैं कि यार ये जो स्टार्ट के अंदर इतना ऑफसेट छोड़ दे, बिल्कुल नज़र आ रहा होगा आपको कि ये कहते हैं कि यार ये स्टार्ट से आप इतना छोड़ दें, यहाँ से इतना गायब हो जाएगा ये स्टार्ट। और कहते हैं अगर आप एंड ऑफसेट आप रखना चाह रहे हैं कि यार ये एंड पे आके आ, थोड़े इसकी जो कॉपीज़ हैं वो कम हो जाएं तो वो भी आपके हो सकता है। ठीक है, अच्छा, तो ये था आपके पास स्पेसिंग टूल बार। ओके, अब इसके बाद जो मैं कमांड डिस्कस करने वाला हूँ उस कमांड, वही बड़ी कमांड इंटरेस्टिंग है, उसका नाम है आपके पास स्वीप। ठीक है, तो यहाँ पर जो हमारे पास है, हम लोग आते हैं मॉडिफाई लिस्ट में जाते हैं और एस डब्ल्यू स्वीप पे हम क्लिक करते हैं तो ये मेरे पास स्वीप आ गया। तो अब यहाँ पर आपके पास स्वीप की बहुत ज़्यादा कैटेगरीज आपको नज़र आएंगी। ठीक है, फ़िलहाल मैं ग्रिड मिटा रहा हूँ कि अगर आपने एंगल आयरन बनाना हो तो बजाय से कि आप प्रोफाइल बनाएं एंगल आयरन का, जो कि आपके बड़े बड़े ऑलरेडी वहाँ पर इतने आर्किटेक्चर्स के अंदर होते हैं यूज़, वो आप उसके प्रोफाइल बनाए बगैर ही आप इनके एंगल आयरन्स बना सकते हैं। तो ये इसकी ऑप्शंस ऑलरेडी अवेलेबल हैं यहाँ पर। ये इसकी थिकनेस है, ठीक है। ये इसके कॉर्नर रेडियस हैं, अगर आप इसके रेडियस को कॉर्नर करना चाह रहे हैं, ये कंप्लीट ऑप्शंस हैं। अब आप लोग माशाल्लाह इतने मेच्योर हो गए कि आप लोगों को ये सारी चीज़ें खुद देख लेनी चाहिए, ठीक है। तो ये आपके पास अवेलेबिलिटी है। अच्छा, एंगल है, इसके बाद आपके पास बार आ जाएगा, ठीक है। बार को मैं ज़्यादातर यहाँ पर इसको रोड बनाने के लिए यूज़ करता हूँ कि अगर मैंने एक कॉम्प्लेक्स रोड बनाना हो तो I will be select by sweep command. तो ये बड़े कॉम्प्लेक्स रोड बनाने में मेरी बड़ी मदद करता हूँ। मैं बार कमांड के ही थ्रू बना लेता हूँ। इसमें चैनल्स भी हैं, आपको ये चैनल भी नज़र आ रहा होगा, ठीक है। इसके बाद आपके पास सिलेंडर है और फिर आपके पास हाफ रॉड है, आपने हाफ रॉड लगाना हो या आपने इसको पाइप बनाना हो, ठीक है। ये एक कमांड है, आप इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है, कम्प्लीटली। तो आ, बिल्कुल ही जो एक यूनिक इसके अंदर चीज़ है कि आप अपनी भी प्रोफाइल बना सकते हैं, you use custom selection, तो यहाँ पर आप अपनी प्रोफाइल बना सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर मैं यहाँ पर थोड़ा सा मैं एरिया बड़ा कर देता हूँ और फाइनली इसको मैं यहाँ पे आके मिला देता हूँ और इसे कर देते हैं यस। और अब मैं कहता हूँ मेरे पास हाँ एक प्रोफाइल है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ और जैसे हमने लेथ के अंदर बनाया था, ठीक है, मैं पिक करता हूँ तो ये ऑटोमेटिकली के तौर पे उस प्रोफाइल को यहाँ पर जनरेट कर देगा, ठीक है। चाहे आपने इनसाइड करना हो या आपने ऑफ साइड करना हो, अगर आप इसे कर देंगे 90 डिग्री तो ये 90 डिग्री मुड़ जाएगा, या आपको नज़र आ जाएगा कि ये असल में किस तरीके से उसको मोड़ा है यहाँ पर, ठीक है। तो ये आपके पास स्वीप कमांड है। तो ये दो कमांड्स हमारे पास आ गई हमारी इन्वेंट्री में आज। और सो, तो सबसे पहले हम लोग स्पेसिंग टूल बार के ऊपर काम करते हैं और उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, एक बेंच बनाते हैं स्पेसिंग टूल बार के थ्रू, ठीक है। तो ये मेरे पास एक प्रोफाइल है, ठीक है, जिसको मैंने ऑलरेडी निकाला हुआ है और इसको हम लोग देखते हैं। तो मैं यहाँ पे लेफ़्ट व्यू में आ रहा हूँ। लेफ़्ट व्यू में आने के बाद मैं क्या करूँगा, मैं लाइन पे आया और इसके बाद हम लोगों ने क्लिक किया, अगेन क्लिक किया, ये आ गया, ठीक है। और अब हम लोगों ने क्या किया, हमने इसकी लाइन की प्रॉपर्टी में जाना है और इसके जो कर्व्स हैं इसको हम लोगों ने थोड़ा सा स्मूथ करना है। और अब हम लोगों ने यहीं से लाइन शुरू करनी है, ठीक है। ये आपके पास आ रहा होगा ज्योमेट्री और यहाँ पर आ रहा है क्रिएट लाइन। इसका ये फ़ायदा होगा कि लाइन यहीं से क्रिएट होगी, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर यहाँ क्लिक कर लेंगे हल्का सा, और ठीक है। अच्छा जी, फाइनली दोबारा हम क्रिएट लाइन पे जा रहे हैं और ये इसकी सीट होगी। तो ये जो सीट होगी ना, सीट को मैं अलग से बना रहा हूँ, ये लाइन मुझे अलग से चाहिए, यानी कि यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ क्लिक किया और नहीं, यहाँ क्लिक कर रहे हैं हम लोग, एक ये एरिया चाहिए, फिर एक ये एरिया चाहिए। इसको अब ज़रा सेट करते हैं। अब ध्यान रहे कि ये लाइन एक अलग लाइन है, ठीक है। ये मैं थोड़ा मुश्किल कर रहा हूँ ताकि आप लोग ना इस प्रोसेस से गुजरें। काफ़ी सारे ऑनलाइन स्टूडेंट्स के जहन में आ रहा होगा कि ये काम ऐसे भी हो सकता था, I know हो सकता है, लेकिन यहाँ पे सिर्फ बात हो रही है प्रैक्टिस की, अभी प्रैक्टिस की ज़रूरत है। कुछ हिडन चैलेंजेस के अंदर आपके ना ऐसे भी टास्क होते हैं जिससे आप काफ़ी कुछ सीख रहे होते हैं।
ओके, तो आप लोगों को दिख रहा है कि ये एक अलग प्रोफाइल है और ये एक अलग प्रोफाइल है, ठीक है। इसको हमने विजिबल करना है। विजिबल करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, रेंडरिंग में आएंगे, इसके बाद कर देंगे enable view port. Enable view port करने के बाद हम लोग कर देंगे इसकी जो थिकनेस है थोड़ी सी हम बढ़ा देंगे। हम लोगों ने थिकनेस बढ़ा दी है इसकी। थिकनेस बढ़ाने के बाद हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इस लाइन को थोड़ा सा बाहर निकालें क्योंकि ये थोड़ी सी वेल्ड होती है, ठीक है। हम लोग यहाँ आएंगे वर्टेक्स पे, ये लें, ठीक है, ऐसे कर लेंगे हम। ओके, और अगर आपने थोड़ा और एडवांस काम करना चाह रहे हैं तो फ़िलहाल इसको आप यहीं छोड़ दें क्योंकि इतना नहीं अभी हो पाएगा आपसे, आप इसको यहीं तक ही रखें, यहाँ तक, ठीक है। इस ये आप लोग इसको थ्री डी में बना दिए। अब हम लोगों ने इसको यूज़ करना है। अच्छा, तो इसको यूज़ करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर हमने शिफ्ट के साथ इसकी क्या कर दिया, क्लोन निकाल दिया हमने।
कॉपी।
क्लोन निकालने के बाद हम लोगों ने यहाँ पर अब इसका एक आ, इसका हमने सहारा लेना है। हम लोग क्या करेंगे, एक यहाँ आ जाएंगे, बॉक्स पे आ जाएंगे, टी प्रेस करेंगे और हम लोग एक बॉक्स बना देंगे। ओके, और ये मेरे पास बॉक्स आ गया। इसकी हम लोग थोड़ी सी चौड़ाई रख देते हैं, एफ फोर प्रेस कर लेते हैं। और अब हम लोगों ने करना है स्पेसिंग टूल बार के थ्रू इसको रिपीट करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर हम जाएंगे टूल में, अलाइन में और स्पेसिंग टूल बार, और इसके बाद हम कर देंगे द पिकअप द पाथ, और ये इस तरह आपके पास आ गए। अच्छा, सो ये हम लोग फ़िलहाल बंद कर रहे हैं, हमें ये नहीं चाहिए। ओके, तो ये बेंच बन गया।
तो ये आपको आइडिया हो गया कि ये स्पेसिंग टूल बार कितना ज़बरदस्त है, ठीक है। सो, तो इसके अलावा आप के लिए मैंने एक ये छोटा सा टास्क रखा था कि क्या आप लोग करेंगे, ये कैसे बन सकता है, कोई एक बंदा मुझे आइडिया दे ये चीज़ कैसे बनेगी। एनीवन हैव?
वही नीचे से पहले लाइन के थ्रू उसकी वो बना देंगे डॉट्स वगैरह और फिर हाँ जी।
इसकी बात कर रहा हूँ मैं, सिर्फ इसकी।
अच्छा ये ये भी वही लाइन से ड्रॉ कर लेंगे कप स्ट्राइप।
चलो मैं बता देता हूँ आपको। ठीक है जी, मुश्किल तो नहीं था। अच्छा, और क्या हम बना सकते हैं? ये अगर हमने बनाना हो, हम ये कैसे बनाएंगे? किसी के जहन में आइडिया चल रहा है ये, या आप लोगों ने बनाना है, या आप खुद बनाएंगे? चलें, जितना मैंने पढ़ाया उतना, और जित ये जो लेक्चर दिया ये लाजमी, ठीक है।